मुझे बच्चों मैं सांक आप सभी का स्वाद करता हूं आप से यूट्यूब के हैं सांक स्टेडी सर्कल में तो आज हम फिरिश्ट पर जेंट थें क्लास 10 के एक और वीडियो के साथ जिसमें किया अजर्म इकसराइट 4.2 का कुशन नबर 19 का डिटेल स्वीशन हम करेंगे जिसमें क्या है तो वो सारे कुशन का स्थचु मिस्ट वीडियो हम करेंगे तो पपलीज लाइक करें शेयर करें यदि आपने इसकी पिछली वीडियो जिसमें हमने कुशन नम्बर 17-18 का solution क्या है उसके बारे में अगर आपने वो वीडियो मिस किया तो नीचे description में लिंक है और यदि आपको क्या है बिवेचर की पूरी जानकारी चाहिए तो उस पर भी हमने एक वीडियो बना कर रखी है उसकी भी लिंक आपको description में या जैसे ही वीडियो इंडोगी आपको देखन किसम निकालते हैं तो यहाँ पर सबसे पहले क्या करना है देखे एक आमान जो एकस का गुनांग होता है चार है यहाँ पर बी जो एकस का गुनांग होता है वो है तीन प्लस में है तो प्लस माइनस रहता तो उसी इसी जो हमारा चाहदा सी दिया रहता उसका मान पांच है ठ चलिए इसके बाद क्या करते हैं दीग हाथ सुतर से चलते हैं दीग हाथ सुतर से तुदीग हाथ सुतर क्या होता है बहुँआ X बरावर माइनस B पलस माइनस रूट अंडर B स्कॉार माइनस 4 A C बटा 2 A यही हमारा बिवेचक का फॉर्मूला होता है इसके द्वारा हम इसको क्या करेंगे बनाएंगे चलिए तो X बरावर B का माइनस कितना यह दिया है तो लगा हुआ है माइनस तो पलस माइनस रूट अंडर B का माइनस 3 है तो 3 का whole square minus 4 into A A का माइन कितना बहुँआ चार है और C का माइन कितना बहुआ पांच है बटा 2 into A का माइन कितना बहुआ चार है तो X बरावर माइनस 3 पलस माइनस रूट अंडर 3 का square 9 माइनस 4 चुकर 16 और 16 और यहाँ पर दिया गया है हमारा 5 तो 16 अच्छी कितना हो जाएगा बहुआ हो जाएगा हमारा 80 बटा यहाँ देखें तो जाएगा 4 दुनी 8 तो X बरावर माइनस 3 पलस माइनस रूट अंडर देखें तो 80 में से नौ गया होँआ कितना माइनस 71 बटा 8 हमने आपको बताया था कि यदि कभी ऐसा आजाए कि रूट के अंदर माइनस आजाए तो उसका मान कभी भी जो होता है वो वास्तविक नहीं होता है तो इसे लिखेंगे यहाँ पर कि X का वास्तविक या X का हल जो है वो संभव नहीं है या आप देख लिख सकते हैं कि समीकरन निकाई का हल क्या होगा यह था हमारा कोशन नमबर 19 के 1 का सुलिशन आए देखते हैं कोशन नमबर 19 के 2 को इसका कोशन नमबर 2 यहाँ पर कहता है 3X स्कॉार्ट प्लस 2 रूट 5X माइनस 5 यहाँ पर देखें तो A, A का मान हो जाएगा 3 B का मान हो जाएगा 2 रूट 5 और C, C का मन हो जाएगा बोगो माइनस 5 चलिए तो क्या है दुएगहाथ सुतर से हमको चलना पड़ेगा तो दुएगहाथ सुतर क्या होता है बोगो होता है X बराबर माइनस B पलस माइनस रूट अंडर B स्कॉार माइनस 4AC बटा 2A ठीक है यह बिवेचक नहीं है याद रखेगा सुरी इस वीडियो में क्या है कहीं कि हमने बिवेचक वर्ड का यूज किया यह बिवेचक नहीं है ठीक है तो यह जो है हमारे दुएगहाथ के मूल है ठीक है इस बात का ख्याल रखेगा भी बेचके कि आप जगे एकस के जगे सिर्फ डी रहेगा ठीक है तो थोड़ा सा आपकुछ फॉर्मूला में डिफरेंस आपको दिखने को मिलेगा चुर्थ यहाँ पर देखें तो बी एकस बराबर माइनस बी बी का मान कितना है वो दो रूट पांच है तो माइनस हो जाएगा प्लस माइनस रूट अंडर बी एसको यानि दो रूट पांच का होल स्कॉार माइनस फॉर इंटू ए का मान तीन है और जो सी है इसका मान माइनस पांच है बटा टू ए दो प्लस माइनस, रूट अंडर दो दूने, चार, चार पच्छे, 20 माइनस इंटू माइनस प्लस, चार तेया, 12, 12 पच्छे, 60 बटा, टोटली 6, एक्स बरावर माइनस, दो रूट पाँच, पलस माइनस 80, तो 80 को हम लिख सकते हैं 4 रूट 5, बटाचे, अब 4 रूट 5 कैसे, 4 गुने 4 गुने 5 कर दीजे, जो रूट के बाद तो उसको 2 बार, जो रूट के अंदर तो उसके एक बार, देखें, चार चोगर 60, 65 80, 80 का महानी तना लिख सकते हैं तो आप देखें, हमको 2 माना भी प्राप्ट हुआ है ठीक है, बारिवाई से कहा है, दो नमाना देख लेते हैं 1st condition, x बडाबर हो जाएगा माइनस 2 रूट 5 पलस, 4 रूट 5 बटाचे, पहले प्लस वाला ले रेते हैं और दूसरे condition में कैब होगा x बडाबर माइनस 2 रूट 5 माइनस वाला ले ले लेते हैं माइनस 4 रूट 5 बटाचे, यहां देखे थो हो जाएगा 2 रूट 5 बटाचे हो जाएगा, जी 2 ती या 6, याने हो जाएगा x बडाबर मान, रूट 5 बटा 3 हो जाएगा हो जागा ना रूट पांच विटा तीन इधे कि इस आप से तो हो जागा माइनस छे रूट पांच विटा छे से छे खत्म तो X का मान कितना हो जागा बहुआ यहां पर देखे तो X का मान हो जागा माइनस रूट पांच ही हमारा answer हो गया तो यह था हमारा question number 19 के दो का solution I hope वीडियो पसंद आए वीडियो पसंद आए तो प्लीज लाइक करें शेयर करें नहीं तो प्लीज सब्सक्राइब करना बिल्कूर न भूलें तो चले चलते हैं question number 3 में चले question number 3 में हम देखें तो 3 बहुत ही simple सा question है A का मान 1 है B का मान माइनस 16 है C का मान यहां पर 64 दिया दुए घास सुतर से निकाले तो X बराब हो जागा minus B plus minus root under B square minus 4AC but 2A तो X बराबर B का मान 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 प्लस 16 हो जाएगा माइनस 256 बटा दो एकस बराबर 16 पलस माइनस 0 यहने खतम हो जाएगा जी बटा दो ठीक है तो यहां पर एकस का मान कितना जाएगा बहुआ डायरेक्टी आ जाएगा हमारा देखे अगर लिखना चाहिए इसको पलस माइनस 0 भी आप लिख सकते ना 0 का तो भाई 0 ही आएगा त एकस का मान तो हमेशा 8 ही आएगा 8 और यहां भी 8 ही आएगा तो यह हमारा एंस हो गया यह था हमारा कोशन नमबर 3 का सुलूशन आई चलते हैं कोशन नमबर 4 में चले कोशन 4 बहुत इंट्रेस्टिंग कोशन है आराम से समझें बिलकुल समझने में दिक्कत नहीं होगी ठी है तो चल का मान देखें तो एका मान हो जाएगा 3a square यानि कि एकस और गुना यह है बी बी का मान देखें यह वाला एकस को छोड के तो कवन हो जाएगा यह 8 का मान हो जाएगा 4B square totally हो जाएगा ठीक है छोड़ना किसी को नहीं है ठीक है चलिए तो इस दिखाद सुत्र से क्या हो जाएगा X बराबर minus B plus minus root under B square minus 4AC बटा 2A हो जाएगा न जी X बराबर B B का मान तो minus 8 B हो जाएगा plus minus root under B के जब 8 B का whole square minus 4 into A का मान 3A square और B का मान C का मान 4B square बटा 2A यह दो गुने 3A square चलिए तो X बराब हो जाएगा जी minus 8 A B plus minus root under 64 A square B square और minus हो जाएगा चार्च को 16 तीगा 48 A square B square बटा 6 A square हो जाएगा तो X बराबर minus 8 A B plus minus हो जाएगा root under 16 A square B square बटा 6 A square X बराब minus 8 A B plus minus 16 का वर्ग होता है 4 A निकलेगा B निकलेगा बटा 6 A square चलिए यहाँ पर हमारा दो कंडिशन बनेगा जी अब देखें कौन कौन सा कंडिशन बनेगा तो इसको ध्यान से हम देखेंगा ठीक है first की बात करें तो यह कंडिशन बनेगा X बराबर minus 8 A B plus 4 A B बटा 6 A square तो हो जाएगा हो जाएगा X बराबर minus 8 A B minus 4 A B बटा 6 A square तो हो जाएगा X बराबर minus 12 A B बटा 6 A square छेदुनी 12 A से A खत्म तो हो जाएगा X बराबर minus 2 B बटा A तो हमारा answer हो जाएगा अब देख लीजगा अगर कहीं पर चांस कभी गलती हो सकता है कि minus plus कहीं छूटी आओगा तो आपसको मिला ली जाएगा ऐसे मेरी साफ से तो कोई गलत नहीं है तो चले चलते हैं इसी question number 5 में चले इस chapter का सबसे बड़ा question याने मतलब sorry इस question मतलब इस question में क्या question number 19 का सबसे बड़ा question यही है तो देखे तो आसा अंक भी आपको बड़ा लग रहा होगा देखते में यहाँ पर a का मान a का मान हो जाएगा 9 बहुत simple b का मान minus 9 into a plus b क्योंकि x का गुना अंक भी होता है c जो बाकी बच गया तो c का क्या है बहुआ जी 2a square plus 5ab plus 2b square इतना बड़ा मान है है ना तो चले देखते हैं दिखाद सुतर से x बड़ाब माइनस b plus minus root under b square minus 4ac बटा 2a तो हो जागा x बड़ाब माइनस b याने minus into minus plus हो जाएगा minus into minus 9 a plus b हो जाएगा ना जीस प्रकार चले plus minus root under b square तो minus 9a plus b का whole square ठीक है और minus 4ac4 into a a का मान है 9cc का मान क्या है 2a square plus 5ab plus 2b square है ना चले तो असल लंबा बनेगा बट कोई बात नहीं why are you here when the sun is here है ना 2 into a का मान ने का मान है 9 चले ते x का मान हो जाएगा जी minus into minus plus तो 9 into a plus b plus minus root under देखे ध्यान से यहाँ जाएगा 81 इसको भी चाहे तो हम लोग तोड़ सकते हैं a square plus 2ab plus b square हो जाएगा जी minus 36 into 2a square plus 5ab plus 2b square हो जाएगा चले इसके बाद हो जाएगा जी यहाँ पे 18 है जाएगा एक्स पराबर इसको पिछा है तुम तोड़ सकते हैं बड़ इसको ऐसे ही रहने देते हैं 9 into a plus b plus minus root under देखें अब देखें लोते हैं इसको हो जाएगा 81a square plus 162ab plus 81b square minus 72a square minus 180ab minus 72b square और बटा 18 हो जाएगा जी हो जाएगा जी x बराबर 9 into a plus b अब देखें प्लस minus इसको घटाएगे हम लोग इससे तो यहाँ बच जाएगा पहुआ 9a square इसको घटाएगे इससे तो बच जाएगा minus 18ab इसको घटाएगे उससे तो हो जाएगा plus 9b square बटा 18 ठीक है x बराबर 9 into a plus b इसको देखें तो दे देखें एक फ्रमूला की रोप निकल सकता है 3a का whole square minus 2 into 3a into 3b plus 3b का whole square देखें इस form निकलता है तो एक फ्रमूला किसका हो जाता 3a minus 3b का whole square तो इसको चाहएगे तो हम अगर बाहर निकालता है स्कुएर तो खतम हो जागा तो बच किया जाएगा 3A-3B बटा 18 बच जाएगा को समय निम कोई दिकत नहीं है आए होगी आपको ध्यान दीजेगा तो X बराबर ठीक है चली इसको हम चाहें तो तोड़ सकते हैं या फिर चाहें तो आप इसको क्या है अब तो यहां पर से दो उनिकल जाएगा पहला फॉर्म 9A पलस 9B पलस 3A-3B बटा 18 दूसर फॉर्म क्या है इसका X बराबर 9A पलस 9B माइनस 3A पलस 3B बटा 18 एकस बराबर हो जागा 12A पलस 6B बटा 18 ठीक है चे तो X बराबर यहां पस छे कोमन निकार बजाएगा 2A पलस B बटा 18 ठीक है तो हो जाएगा X बराबर 2A पलस B बटा 3 हो गया पहला एंसर हमारा इसके तरफ से देखे तो हो जाएगा 6A पलस 12B बटा 18 छे कोमन निकालने तो बजाएगा A पलस 2B बटा 18 ठीक है तो X का मान A पलस 2B बटा 3 तो हमारा X का दो मान आ गया 2A पलस B बटा 3 और एक है हमारा A पलस 2B बटा 3 तो यह था हमारा कुश्यन नमबर 5 का अंसर आइए देखते हैं कुश्यन नमबर 6 एवं 7 को कुश्यन नमबर 6 और 7 हमने एक ही साथ लिखा है तो कुश्यन में 7 तो काफ़ी सिंपल है आप उसको बना सकते हैं अगर इसको चाहें तो क्या है कि अगर आप इसको कुश्यन साथ ही पहले देख लेते हैं इसका हो जाएगा अब आप A का मान दख लिजेगा 4 B का भी मान दख लिजेगा 4 C का मान मान माइनस 15 तो X के मान पर दख लिजेगा माइनस B याने माइनस 4 प्लस माइनस रूट अंड़ B का स्कुार याने 16 माइनस 4 प्लस हो जाएगा माइनस इंटू माइनस प्लस यह हो जाएगा न तो 4 चुके 16 16 उन्हें 15 240 बटा 2A मतलब 2 चुके X बराबर माइनस 4 प्लस माइन 256 कौता 16 बटा 8 देखे आराम से सबस्पर इसका सुलीशन ही हो जाएगा आप कुछ करने की जो अतने X बराबर माइनस 4 माइनस 16 बटा 8 X का मान माइनस 20 बटा 8 दो देखे 20 दो चुके 8 पांदुनी 10 दो पचे 10 दो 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 चार X का मान माइनस 5 बटा 2 इसका हो जाएगा माइनस 4 प्लस 16 बटा 8 X का मान 12 बटा 8 दो चक बार दो चुके 8 दो तिया चे दूदू नी चार्ड एक्स का मान तीन वट्टा दो पांच वट्टा तो यह एंसर हो गया इससे पर कुशन नमर्च छे आप देखे दिया है तो एलसी हम निकालेंगे थो जाएगा एकस स्क्वार प्लस वन और इसको इधर भी लिए तो हो जाएगा माइनस थीरी या पिछाय तो नहीं विला सकते हैं इसे कोई क्या दिक्कत तो नहीं पड़ेगा तो माइनस थीरी एकस बराबर यह चला जाएगा एकस तू धर जीरो हो जाएगा तो एकस स्क्वार माइनस थीरी एकस प्लस वन इकल टू जीरो हो जाएगा ना चलिए तो हैं आप एक का मान 1 है, B का मान माइनस 3 है C का मान 1 है तो दिखास उतर देखें तो X बराब माइनस B प्लस माइनस root अंडर B square माइनस 4AC बटा 2A X का मान माइनस B याने 3 प्लस माइनस root अंडर 3 तिया 9 माइनस 4 एकम 4 हो जाएगा बटा 2 एकम 2 तो X बरा हो जाएगा 3 प्लस माइनस root अंडर 5 बटा 2 तो या हम देखें X का 2 मान X बराब एक बार आजागा 3 प्लस root 5 बटा 2 आई एक बार आजागा 3 माइनस root 5 बटा 2 क्योंकि solution तो होगा नहीं तो इतना ही पर हमको answer रखना पड़ेगा तो ये था हमारा question number 19 का detail solution ठीक है एक भी question हमने छोड़ा क्या है नहीं है तो I hope वीडियो पसंदा है वीडियो पसंदा तो प्लीज लाइक करें शेयर करें तो प्लीज सब्सकाइब करना बिलकूर न भूले और वीडियो कुन तक पहुचा है जिनको इस वीडियो की जरूरत है तो मिलते नेक्स वीडियो में और पिछली वीडियो के लिंक दिस्क्रिप्शन में तब तक लिए धन्यवाद जय हिंद